वो ऐसा दुर्दांत था कि न जाने कितनी माओ को विधवा बना दिया था, न जाने कितनी बहनों का आशा छीना था। और जो लोग उसको शहीद और मसीहा बना रहे हैं उनको उन वो एकदम जाहिल है, ये प्रमाण होता है। अतीक अहमद अगर अगर शहीद है तो फिर जो सरहद पे हमारे भाई, हमारे सेना जो शहीद हो रहे हैं, फिर वो क्या है? असद जैसे आतंकवादी को मार गिराया गया यूपी में, और अतीक जैसे आतंकवादी के माथे पे कट्टा सटा करके सीधा गोली मार दिया गया। ये साबित होता है कि उत्तर प्रदेश सरकार बेहतर काम कर रही है और अतीक जैसे दुर्दांतों का मरना जरूरी है ताकि समाज में बेहतर एग्जाम्पल आ सके। को दौड़ा के गोली मार दिया गया, समझिए कि इससे बेहतर लॉ लॉ एंड ऑर्डर कुछ नहीं हो सकता है। और समझ लीजिए कि अतीक को जिस प्रकार से मारा गया है वो भी बेहतर लॉ एंड ऑर्डर है, हम मान रहे हैं। इसलिए मान रहे हैं कि अतीक, अच्छा बहुत अतीक का कॉल रिकॉर्डिंग वायरल हो रहा है, आप सुने होंगे, चाहे बहुत लोग सुना है। उसमें वो क्या किया है, जितने बिल्डर हैं किसी से 10 करोड़ का लेवी मांग रहा है, किसी से 5 करोड़ का मांग रहा है। असदवा जो मरा है वो भी यही काम करता था, किसी से 10 करोड़ का लेवी मांगता था, किसी गरीब का जमीन कब्जा लेता था।
अतीक अहमद के समर्थन में पटना में कल नारेबाजी हुई और उसके बाद जब आप भारत भर के मीडिया हाउसेज के रिपोर्टिंग देखेंगे तब आपको समझ में आएगा कि अतीक अहमद के लिए दो धड़ा बढ़ चुका है। एक धड़ा ऐसा है जो कह रहा है कि अतीक अहमद गरीबों का मसीहा था। एक धड़ा ऐसा है जो कह रहा है कि पुलिस के सामने उसका हत्या होना अपराध तो है, लेकिन अतीक अहमद कोई मसीहा नहीं था। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हुंकार दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष कह लीजिए, युवा नेता कह लीजिए, विपुल चौबे हैं। विपुल चौबे अपने बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं और इसके अलावा हमारे पास एक आध दो मुद्दा और है जिस पर हम विपुल से बात करेंगे। पटना में नमाज पढ़ा गया, आखिरी नमाज था और उसके बाद अतीक अहमद के समर्थन में नारेबाजी हुई। कई मीडिया हाउसेज ऐसे हैं जो ये खबरें चला रही हैं कि अतीक तो मसीहा था, मतलब बाबा बैजूनाथ के मंदिर में संत था। आपका क्या है?
हम तो सबसे पहले यही कहेंगे कि अतीक अहमद एक ऐसा दुर्दांत अपराधी था जिसने न जाने कितने गरीब परिवार को बेसहारा बना दिया था। वो ऐसा दुर्दांत था कि न जाने कितनी माओ को विधवा बना दिया था, न जाने कितनी बहनों का आशा छीना था। और जो लोग उसको शहीद और मसीहा बना रहे हैं उनको उन वो एकदम जाहिल है, ये प्रमाण होता है। और ये समझ लीजिए कि अगर कोई भी तबका वो आ करके समाज में अगर अतीक अहमद को शहीद बना रहा है तो हमारा देश के लिए दुर्भाग्य की बात है, क्योंकि हमारे शहीदों की शहादत पे ये उंगली उठा रहे हैं। अतीक अहमद अगर अगर शहीद है तो फिर जो सरहद पे हमारे भाई, हमारे सेना जो शहीद हो रहे हैं, फिर वो क्या है? वो आज देश के लिए सेवा करके मर मिट जा रहे हैं और यहाँ देश को एकदम टुकड़ों टुकड़ों में बांट देने वाला आदमी को आज शहीद का दर्जा दिया जा रहा है। तो समझ लीजिए कि जाहिलों की कमी नहीं है भारत में। और अतीक अहमद को जो अपना मसीहा मान रहा है, समझ लीजिए ये सब जाहिल हैं।
राजू पाल विधायक थे, इलाहाबाद में दौड़ाकर मार दिया गया।
गवाह उमेश पाल को गोली मार दिया गया, उनके लिए इतना Facebook पर लिखा नहीं गया, लेकिन अतीक के लिए लिखा जा रहा है।
हम्म। हाँ, अतीक के लिए देखिए कौन लिख रहा है, एक समाज लिख रहा है बस, और वही समाज लिख रहा है जो जिसका बुद्धि नहीं है, जो एकदम, एकदम जातिवाद में घुस चुका है, वही समाज अतीक के समर्थन में लिख रहा है। अरे उमेश पाल जो मर गए उनको कोई क्यों नहीं लिखा? उनका शहादत क्या व्यर्थ चला जाएगा? लेकिन यूपी सरकार को हम धन्यवाद देंगे कि उनका शहादत व्यर्थ नहीं जाने दिया गया। कितन, असद जैसे आतंकवादी को मार गिराया गया यूपी में, और अतीक जैसे आतंकवादी के माथे पे कट्टा सटा करके सीधा गोली मार दिया गया। ये साबित होता है कि उत्तर प्रदेश सरकार बेहतर काम कर रही है और अतीक जैसे दुर्दांतों का मरना जरूरी है ताकि समाज में बेहतर एग्जाम्पल आ सके, ताकि समाज के लोग सुरक्षित रह सके इन अतीक जैसे अपराधियों से।
विकास दुबे का भी तो एनकाउंटर हो गया, वो तो मुसलमान नहीं थे, वो तो हिंदू थे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो लोग कह रहे हैं कि योगी जी खाली मुसलमानों पर कार्रवाई कर रहे हैं, उनको विकास दुबे का नहीं दिख रहा है?
बहुत इनकाउंटर लगभग 300 से 400 हुआ है उत्तर प्रदेश में।
हम्म
हमको लगता है कि 2 से 3 ठो मुसलमान सिर्फ मरा है सब, बाकी सब हिंदू समाज के मरे हैं। और हम ये हम विकास दुबे को हम विकास दुबे को तो कभी नहीं कहने गए हैं कि विकास दुबे शहीद हैं, शहीद हुए हैं, इसलिए नहीं कहने गए हैं कि विकास दुबे 10 पुलिसकर्मियों को एक रात में मरवा दिया था, तो वो भी वही है जो अतीक था। हम विकास दुबे का समर्थन में नहीं खड़े हो सकते हैं कभी भी। हम उतने जातिवाद से घिरे नहीं हैं जिस प्रकार से ये लोग, कुछ लोग जो हीन मानसिकता के हैं वो लोग अतीक को हीरो मान लिए हैं, अतीक को पूरा साहिंसा मान लिए हैं। तो हम लोग उस टाइप के जाहिल और गंवार नहीं हैं। हम लोग बस पढ़े लिखे हैं, हम लोग को पता है कि कौन संवैधानिक तौर पर कौन बेहतर समाज के लिए काम किया है और कौन बेहतर काम नहीं किया है।
ये बताइए, योगी आदित्यनाथ सदन में खड़े होते हैं, कहते हैं कि मिट्टी में मिला देंगे। इसके बाद पिछले सात सालों में यूपी में एक भी दंगा नहीं हुआ है। जो यूपी हर पर्व त्योहार में दंगा में डूबता था, उस यूपी में होली, रमजान हर कुछ ठीक से मनाया गया, और तब भी कह रहे हैं कि law and order Yogi ji maintain नहीं कर पा रहे हैं।
खूब बढ़िया से लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन हुआ है। अब इससे बेहतर क्या लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन होगा कि किसी अपराधी को महज 10 दिन के अंदर सड़क पर दौड़ाए गोली मार दिया गया, जो आदमी किसी धूमनगंज में जाकर के बम चला रहा था, वो आदमी आ, को दौड़ा के गोली मार दिया गया। समझिए कि इससे बेहतर लॉ एंड लॉ एंड ऑर्डर कुछ नहीं हो सकता है। और समझ लीजिए कि अतीक को जिस प्रकार से मारा गया है वो भी बेहतर लॉ एंड ऑर्डर है, हम मान रहे हैं। इसलिए मान रहे हैं कि अतीक, अच्छा बहुत अतीक का कॉल रिकॉर्डिंग वायरल हो रहा है, आप सुने होंगे, चाहे बहुत लोग सुना है। उसमें वो क्या किया है, जितने बिल्डर हैं किसी से 10 करोड़ का लेवी मांग रहा है, किसी से 5 करोड़ का मांग रहा है। असदवा जो मरा है वो भी यही काम करता था, किसी से 10 करोड़ का लेवी मांगता था, किसी गरीब का जमीन कब्जा लेता था। और ये लोग उसी मानसिकता के थे। जो अतीक है ये Atiq Ahmad जो था वो उसी मानसिकता का था, हर गरीब को प्रताड़ित करने वाला ये आदमी, और इसको मसीहा लोग बना दिया है। बताइए। और जहां तक बात रही लॉ एंड ऑर्डर की, तो हमको लगता है कि योगी सरकार की तरफ बेहतर काम उत्तर प्रदेश में ना कोई सरकार किया है और ना कोई करेगा। अब बेहतर काम योगी जी कर रहे हैं, सबसे पहले तो योगी जी को धन्यवाद रहेगा।
आखिरी सवाल, योगी आदित्यनाथ की एक सरकार जो है वो एक लिस्ट निकालती है जिसमें लमसम चालीस से ज्यादा लोगों के नाम होते हैं, जिसमें ब्रजेश सिंह का नाम है, राजन तिवारी का नाम है, मतलब उसमें हिंदू मुस्लिम नहीं किया गया है, जिन लोगों पर केस है उनका नाम आया है। अब क्या ये भी एक सबूत नहीं है कि योगी आदित्यनाथ जब कहते हैं कि अपराध नहीं होगा तो इसका मतलब वो फॉलो कर रहे हैं, वो अपराधी का नाम दे रहे हैं?
ये ये बात इन जाहिलों को समझ में आना चाहिए कि जो लिस्ट योगी सरकार ने निकाला है कि जो मोस्ट वांटेड क्रिमिनल हैं, उसमें अभी फिलहाल में एक ही दो मुसलमानों का नाम आया है और बाकी सब हिंदू समाज के अपराधी हैं, और उन लोगों पे कार्रवाई करने के लिए योगी सरकार, हाँ बिल्कुल हम नहीं मानते हैं, लेकिन जो लोग उठा रहा है आवाज की Atiq Ahmad हमारे हैं, हम हम मुसलमान हैं तो हमारे मसीहा हैं, तो हम नहीं मानते हैं कि कोई राजन तिवारी का नाम आया है तो राजन तिवारी को हम नहीं मानते हैं कि वो पंडित जी हैं, छोड़ दीजिए उनको बात।
अपराधी का समाज थोड़ी होता है। हाँ, मसीहा है।
और ब्रजेश सिंह और न जाने कितने अपराधियों का नाम आया, साठ गो अपराधी का शायद नाम का लिस्ट बना है, तो हम नहीं मानने जाएंगे कि वो हमारे मसीहा हैं, कि वो हमारे समाज के धरोहर हैं।
हाँ,
लेकिन ये लोग जो मानते हैं उनकी मानसिकता एकदम खत्म हो चुकी है।
चलिए, मिला जुला कर बात यह है कि जो पूरा समाज है वो दो धड़ा में बटा हुआ है। एक धड़ा ऐसा है जिसका कहना है कि अतीक अहमद को जो मारा गया वो गलत किया गया। हम भी ये मानते हैं कि पुलिस के कस्टडी में अगर आप किसी को मार दे रहे हैं, अगर वो एनकाउंटर नहीं है, तब पुलिस या फौज पर सवाल उठना चाहिए। लेकिन यहां पर यह भी सवाल उठता है कि अतीक अहमद क्या वाकई में कोई संत था, महाराज था, प्रवचन देता था? और एक और धड़ा है जो ये कह रहा है कि अतीक अहमद को मारकर सही किया। फैसला आपको करना है, आप कहां खड़े हैं, किसके साथ खड़े हैं। बाकी हम आपको अपडेट देते रहेंगे। आप Janta Junction देखते रहिए। बहुत बहुत।